14 फरवरी को दुनिया भर के प्रेमी जोड़े वैलेंटाइन डे मनाते हैं। प्यार करने वालों के लिए ये दिन काफ़ी खास होता है। प्यार के किस्से हमेशा ही लुभाते हैं। ऐसे में कुछ बगावती किस्से भी होते हैं जो प्रेमी जोड़ों के लिए मिसाल होते हैं। आपको बता दें कि हिंदुस्तान की राजनीति में भी कई ऐसे राजनेता रहे हैं जिन्होंने इश्क किया है और उसे ज़माने से बिना डरे अंजाम तक पहुंचाया है। sapa के संस्थापक mulayam singh yadav भी ऐसे ही नेता रहे हैं। उनकी लव स्टोरी इतनी अनोखी है जो हर किसी को लुभाती है। कहते हैं कि mulayam singh का राजनीतिक सितारा जब बुलंदियों पर था तो साधना गुप्ता उनकी जिंदगी में आई थी। दोनों की मुलाकात 1982 में उस दौरान हुई जब मुलायम लोकदल के अध्यक्ष बने थे। उस वक्त साधना पार्टी में महज एक कार्यकर्ता के रूप में काम किया करती थी। बेहद खूबसूरत और तीखे नए नक्श वाली साधना पर जब मुलायम की नज़र पड़ी तो वो भी उन्हें देखते ही रह गए। अपनी उम्र से 20 साल छोटी साधना को पहली ही नज़र में मुलायम दिल दे बैठे थे। मुलायम पहले से ही शादीशुदा थे और साधना भी। साधना की शादी फर्रुखाबाद के छोटे से व्यापारी चंद्र प्रकाश गुप्ता से हुई थी, लेकिन बाद में वो उनसे अलग हो गई। इसके बाद शुरू हुई मुलायम और साधना की अनोखी प्रेम कहानी। 80 के दशक में साधना और मुलायम की प्रेम कहानी की भनक अमर सिंह के अलावा और किसी को नहीं थी। इसी दौरान 1988 में साधना ने एक पुत्र प्रतीक को जन्म दिया। कहते हैं कि साधना गुप्ता के साथ प्रेम संबंध की भनक मुलायम की पहली पत्नी और अखिलेश की मां मालती देवी को लग गई। मालती देवी के निधन के बाद साधना ने मुलायम पर उन्हें अपनी आधिकारिक पत्नी घोषित करने का दबाव बनाया, लेकिन पारिवारिक खासकर अखिलेश यादव के चलते मुलायम इस रिश्ते को नाम देने से पीछे हट गए। नब्बे के दशक में जब मुलायम मुख्यमंत्री बने तो धीरे-धीरे बात फैलने लगी कि उनकी दो पत्नियां हैं, लेकिन किसी की मुंह खोलने की हिम्मत ही नहीं पड़ती थी। इसके बाद नब्बे के दशक के अंतिम दौर में अखिलेश को साधना गुप्ता और प्रतीक गुप्ता के बारे में पता चला। कहते हैं कि उस समय मुलायम साधना गुप्ता की हर बात मानते थे। उन्नीस सौ तिरानवे और 2007 के दौरान मुलायम के शासन में साधना गुप्ता ने अकूत संपत्ति बनाई। आय से अधिक संपत्ति का उनका केस आयकर विभाग के पास लंबित है। साल 2003 में अखिलेश की मां मालती देवी की बीमारी से निधन हो गया और मुलायम का सारा ध्यान साधना गुप्ता पर आ गया। हालांकि मुलायम अब भी इस रिश्ते को स्वीकार करने की स्थिति में नहीं थे। मुलायम और साधना के संबंध की जानकारी मुलायम परिवार के अलावा अमर सिंह को थी। मालती देवी के निधन के बाद साधना चाहने लगी कि मुलायम उन्हें अपना आधिकारिक पत्नी मान ले, लेकिन पारिवारिक दबाव खासकर अखिलेश यादव के चलते मुलायम इस रिश्ते को कोई नाम नहीं देना चाहते थे।
2006 में साधना अमर सिंह से मिलने लगी और उनसे आग्रह करने लगी कि वो नेताजी को मनाएं। अमर सिंह नेताजी को साधना गुप्ता और प्रतीक गुप्ता को अपनाने के लिए मनाने लगे। साल 2007 में अमर सिंह ने सार्वजनिक मंच से मुलायम से साधना को अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार करने का आग्रह किया और इस बार मुलायम उनकी बात मानने के लिए तैयार हो गए, लेकिन अखिलेश इसके लिए कतई तैयार नहीं थे। Bureau report, live UP news 24, lucknow.